आज बेसन की सबसी बनाएंगे बेसन की सबसी बनाने के लिए एक बर्तन में एक कटोरी बेसन लिया है उसी कटोरी से पवना कटोरी दई डाल रही है हूँ नमक अद्रक मिर्ची एक बर्तन में जिसमें ये बनाना है डोकला जैसा तो उसमें अभी मैं तेल लगा के तयार कर रही हूँ ये देखिए बेसन में अभी अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ थोड़ा पानी पड़ेगा देखिए इडली का आट्या जैसा मिक्स करेंगे गुटली नहीं रहना चाहिए एकी साइड में एकी टर्न में मिक्स करने से देखिए ऐसा मिक्स हो जाता है देखिए इस कंसिस्टेंसी से इसमें क्वार्टर स्पून से भी कम सोडा डाल रही हूँ थोड़ा सब सोडा के ऊपर पानी डालके अच्छी कर से मिक्स करके जो ग्रीस करके रखका है न थाली उसमें डाल रही हूँ अब इसको स्टीम में रख करके बॉयल करेंगे देखिए पानी करम हो गया है अब यह स्टीम के लिए मैं रख रही हूँ देखिए ये 20 मिनिट्स ऐसा पक जावे तब तक मशाला रडी करेंगे ग्रेवी के लिए खसकस, दालचिली, लवंग, ग्रीन मिर्ची, काजू, अत्रक, हरिधनिया, टामाटर इसको अभी मिक्सी में डाल करके नाइस पेस्ट कर लेंगे अभी ये पक गया है देखिए लग नहीं रहा है चापु को अभी इसको बंद करके, थंडा करके काट लेंगे, पीस पीस जिसा काट लेंगे अभी तेल रखा है, तेल में ये काटा हुआ पीस डाल रहे हों इसको ब्राउन कलर, मना बादम कलर तल लेंगे कलर कितना सुन्दर आ रहा है गुमाते रहने से कलर अच्छा आ जाएंगा देखिए गुमाते रहने से कलर अच्छा आ जाएंगा ब्राउन कलर देखिए हो गया है बादम कलर आ गया है अभी इसको मैं निकाल रही हूँ जो बच्चा हुआ है उसको भी तल लेंगे देखिए ये भी रेडी हो गया अब इसको भी निकाल देती हूँ उसी कड़ाई में तेल डाल रही हूँ इसको चॉंक लेंगे लाल मिर्ची पोडर तेल में डालने से कलर रंग अच्छा आता है इसले तेल में डाल रही हूँ हल्डी डाल रही हूँ धनिया पोडर इसको घुमा लेंगे अभी जो पीस के रखा है ग्रेवी के लिए मशाला वो इसमें डाल रही हूँ इसको अच्छी तरसे घुमा लेंगे स्वाधनसार नम्मक थोड़ा मिक्सी धो के पानी भी डाल रही हूँ यह बॉयल होँए देखे बॉयल हो रहा है अभी इसमें जो तल के रखा था न बेसन का वो डाल रही हूँ यह पाँच मिनिट के लिए ऐसे ही बॉयल होँए ठाली बंद करके पाँच मिनिट के लिए बॉयल करके अभी सर्विंग बॉल में निकाल के गार्मिश के लिए धनिया डाल रहे हूं बेशन के सबची रेडी